हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। निरंतर आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड कर रहा हूं, आप लोग तैयार करते चलें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्लेलिस्ट अलग से बन गया है 2024 के लिए, आप लोग विजिट करें और तैयार करते चलें। ओके बच्चों, चलिए आज शुरू करते हैं हिंदी में पहला प्रश्न, पत्रकारिता किसे कहते हैं? किसी भी घटनाओं को समाचार के रूप में हम तक पहुंचाने की कला ही पत्रकारिता कहलाती है। अब आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूं। कभी आप टीवी पे बैठो, मतलब टीवी देखो, तो वहां पर जब आप न्यूज देख रहे होते हैं तो वहां पे पत्रकार होते हैं। पत्रकारों को कहा जाता है कि कितने वर्ष की पत्रकारिता है आपके पास, तो वो बोलते हैं हमें 10 साल की पत्रकारिता का अनुभव है। ठीक है, कोई कहता है कि 25 साल की पत्रकारिता का अनुभव है, जिसे कहा जाता है वरिष्ठ पत्रकार। इसका तात्पर्य ये हुआ, पत्रकारिता एक प्रकार से कला है जो किसी भी घटनाओं को हम तक पहुंचाते हैं किसी न किसी माध्यम से। जैसे आप सबको पता है कि शाम को लगता है कुछ न्यूज देखें, आज हमारे देश में कौन सी घटना हुई, या अचानक कहीं पे इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है, इलेक्शन हुआ अभी, जैसे हमारे मध्य प्रदेश में भी इलेक्शन हुआ, तो कहीं का यदि रिजल्ट आने वाला हो कि भाई साहब, तो हमें एक जिज्ञासा होती है कि यार कैसे करके वो हमें न्यूज पहुंच जाए, हमें मिल जाए। तो हम या तो यूट्यूब से देखते हैं, या तो हम टीवी के माध्यम से देखते हैं, या कि किसी भी दैनिक भास्कर, समाचार पत्र, पत्र पत्रिका वगैरह, कई सारे समाचार पत्र हैं, उसके माध्यम से देखते हैं। तो इनको पहुंचाने वाला भी एक व्यक्ति होगा ना, और वो पहुंचाने की जो एक प्रक्रिया होगी, वही जो क्रिया है पत्रकारिता कहलाती है। किसी घटना को कहीं से देखकर उस पर लिख करके हम तक पहुंचाने की जो कला है वो पत्रकारिता कहलाती है। ठीक है, सूचनाओं को जोड़कर, सूचनाओं को इकट्ठा करके, घटनाओं को इकट्ठा करके उसको हम किसी माध्यम से हम व्यक्तियों तक पहुंचाते हैं, वो जो पहुंचाने की कला वो पत्रकारिता कहलाती है। मनुष्य जिज्ञासु प्राणी है, इसी के फलस्वरूप देश दुनिया में घटने वाली घटनाओं को समाचार के रूप में हम तक पहुंचाने की कला पत्रकारिता कहलाती है। सूचनाओं का संकलन करने वाले पत्रकार कहलाते हैं। पत्रकार किसे कहा जाता है? यदि क्वेश्चन आ जाए, सूचनाओं को संकलन करने वाला पत्रकार कहलाता है। पत्रकारिता विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के अतिरिक्त लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। देश विदेश के घटने वाली, देश विदेश में घटने वाली घटनाओं को संकलित करके उन्हें समाचार के रूप में संपादित करने की विधा को पत्रकारिता कहा जाता है। मतलब दुनिया की कोई भी घटना है उसको संकलित करने का मतलब यह होता है कि कोई भी घटना है उसको समझ करके, जानबूझ करके उसको इकट्ठा करना है ना, उसके बारे में लिखना, इसके बाद प्रेषित करना। जैसे आप लोग मोबाइल पे, गूगल पे ही कई सारे न्यूज आते रहते हैं, तो कुछ न्यूज़ तो सही होते हैं, कुछ न्यूज़ तो फेक होते हैं। तो जो रियल न्यूज़ होता है बच्चों, उसको गहराई तक जा करके उसको समझा जाता है कि वास्तविक रूप से सच्चाई क्या है, तब उसके बारे में लिखा जाता है, इसके बाद वो संप्रेषित होता है तो हमारे यहाँ तक पहुंचता है। ठीक है, तो पत्रकारिता क्या है? किसी भी घटना का संपूर्ण जानकारी संकलित कर हम तक पहुंचाने की कला पत्रकारिता कहलाती है। और जो इसे संप्रेषित करता है, जो संकलित करता है, जो भेजता है, वो पत्रकार है। और पत्रकारिता हमारे देश की चौथी स्तंभ है, ये आप लोगों को तैयार रखना है। हास्य रस की परिभाषा एवं उदाहरण। देखो बच्चों, जब भी रस की परिभाषा की बात आती है तो हम आपको एक ही परिभाषा कराते हैं कि काव्य को पढ़ते सुनते देखते समय पाठक, दर्शक, श्रोता को जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। और जब उसके प्रकार में चलते हैं तो कहते हैं सहृदय के हृदय में, जैसे हास्य रस है ना, तो सहृदय के हृदय में हंसी, हास्य का क्या होता है, हंसी, तो सहृदय के हृदय में हंसी नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग होता है तो वहां हास्य रस होता है। समझने की कोशिश करिए ना, हास्य रस मतलब जहां पे हंसी होगा, कि सहृदय के हृदय में हंसी नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग होता है, वहां हास्य रस होता है। ठीक है, हास्य रस का अर्थ समझिए ना, सहृदय के हृदय में हंसी नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग होता है, वहां हास्य रस होता है। किसी भी रस की परिभाषा आपको एक ही माध्यम से, श्रृंगार रस की कोई परिभाषा पूछ दे तो आप लोग लिख सकते हैं सा हृदय के हृदय में रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग होता है, वहां पर श्रृंगार रस होता है। करुण रस, शोक रस, करुण रस, रौद्र रस, वीर रस, इन सब में करुण रस का क्या होता है, शोक होता है। तो कैसे परिभाषा लिखोगे, सा हृदय के हृदय में शोक नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभव और संचारी भाव से संयोग होता है, वहां पर आपका करुण रस होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से किसी की भी परिभाषा लिख सकते हो। अब हास्य रस का सबसे बढ़िया उदाहरण है, बंदर ने कहा बंदरिया से चलो नहाने गंगा, बच्चों को छोड़ो घर में, होनो, होने दो हुड़दंगा, है ना। तो ये आपका बढ़िया उदाहरण है। बाकी यहां पर देख सकते हैं, इस दौड़ धूप में क्या रखा, आराम करो आराम करो, आराम जिंदगी की कुंजी, इसमें न तपेदिक होती है, आराम सुधा की एक बूंद तन का दुबलापन खोती है, इसलिए तुम्हें समझता हूं मेरे अनुभव से काम करो। भाई ये अपने हास्य रस की एग्जाम्पल अपने से दे दो। बंदर ने कहा बंदरिया से चलो नहाने गंगा, है ना, या आ, बच्चों को छोड़ो घर में, होनो, होने दो हुड़दंगा। तो आप अपने भाषा में लिख सकते हैं कोई भी जो अच्छा जिसमें हंसी आ जाए। अगला देखो बच्चों, शब्द गुण है क्या? किसी काव्य में प्रयुक्त होने वाले उन शब्दों से होता है जो हमें रस का अनुभव कराते हैं। जिन तत्वों के कारण काव्य के रस का उत्सर्ग होता है, हम हमें काव्य में रस की अनुभूति होती है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को शब्द गुण कहा जाता है। कितना बढ़िया है। शब्द गुण तीन प्रकार के होते हैं, माधुर्य, ओज और प्रसाद। कितना बढ़िया उदाहरण है। देखिए शब्द गुण, बात को समझिए, किसी काव्य को हम पढ़ रहे हैं तो उस काव्य में कोई ऐसे शब्द होते हैं जिससे हमें उस काव्य के अस्तित्व का पता चलता है। समझने की कोशिश करें, किसी भी काव्य को पढ़ रहे हैं तो उसमें कुछ ऐसे शब्द होंगे जिससे उस काव्य के अस्तित्व का पता चलता है, ये काव्य में कहा क्या गया है। हंसी आ रहा है कि दर्द भरी है ना, कोई ऐसी कहानी है, रोना आ रहा है, भय लग रहा है, ठीक है, अंदर में क्या अनुभूति हो रहा है, ठीक है, जिस शब्द के कारण हमें काव्य का अनुभव हो, चाहे उस मतलब दर्द की अनुभव हो, चाहे शोक का अनुभव हो, चाहे प्रेम का अनुभव हो, चाहे हंसी का अनुभव हो, चाहे बच्चों के प्रेम का, वत्सल्य का अनुभव हो, तो एक ऐसे शब्द का प्रयोग किया जाता है काव्य में जिससे काव्य के अस्तित्व का हमें पता चलता है, काव्य में उत्पन्न होने वाले रसों का अनुभव होता है, उसे हम शब्द गुण कहते हैं। जैसे माधुर्य, ओज और प्रसाद तीन प्रकार का होता है। ठीक है, माधुर्य गुण, ओज गुण और शब्द गुण। अगला प्रश्न बच्चों, राजभाषा किसे कहते हैं? इसकी दो विशेषताएं। राजभाषा यानी सरकारी कामकाज की भाषा अथवा भारतीय संघ की भाषा है। भारत का संविधान बनाते समय हिंदी को राजभाषा माना गया। राजभाषा बनाने के लिए सरकारी कामकाज इसी भाषा में होनी चाहिए। शिक्षा का माध्यम, कार्य के निर्माण, है ना, कार्य के निर्माण, रेडियो और दूरदर्शन का राजभाषा में प्रयोग होना चाहिए। यानी कुल मिलाकर यदि कोई परिभाषा पूछे तो इसकी शाब्दिक रूप से कोई परिभाषा नहीं है। राजभाषा का मतलब ऐसा है कि एक ऐसी भाषा जिसका काम सरकारी, जिसका कार्य जो है सरकारी कामकाज के लिए किया जाता है, यानी जिसका उपयोग सरकारी कामकाज के लिए किया जाता है, उसे हम राजभाषा कहते हैं। एक लाइन में यदि उत्तर पूछा जाए कि एक ऐसी भाषा जिसका उपयोग हम सरकारी कामकाज के लिए करते हैं उसे राजभाषा कहा जाता है। भारतीय संघ की एक भाषा है जो कि है ना, भारत में संविधान में हिंदी को राजभाषा माना गया है। भाई जिस देश की राजभाषा जैसे हिंदी है तो हिंदी के माध्यम से ही प्रचार प्रसार होगा, हिंदी के माध्यम से रेडियो का प्रसारण होगा, हिंदी के माध्यम से शिक्षा भी होगी, हिंदी के माध्यम से सामान्य बोलचाल भी होगा, लोगों के संचार का माध्यम भी हिंदी होना चाहिए। राजभाषा उसी को घोषित किया जाता है। ठीक है, जैसे इसकी विशेषता है, राजभाषा किसी भी देश की कामकाज की भाषा होती है। राजभाषा की मान्यता मिलने से उस भाषा का महत्व, अस्तित्व बढ़ जाता है। किसी भी भाषा को यदि राजभाषा कह दिया जाए तो उसका अस्तित्व ऐसे भी बढ़ जाएगा। देखिए अगला प्रश्न है, सरल वाक्य किसे कहते हैं? सरल वाक्य का मतलब होता है जिसमें एक ही क्रिया हो और एक कर्ता हो। जैसे वह विद्यालय जाता है, वह खाना खाता है, राम बाजार जाता है, राम नहा रहा है, तो राम कर्ता हो गया, नहाना क्रिया हो गया। तो एक ऐसा वाक्य जिसमें केवल एक कर्ता हो और एक क्रिया हो, सरल वाक्य। अब जैसे वहां पे दो कर्ता हो गया, राम गया था किंतु नहीं लौटा, दो क्रिया हो गया, तो फिर वो मिश्रित वाक्य हो जाएगा। तो आपका बच्चों सरल वाक्य का तात्पर्य है कि एक ऐसा वाक्य जिसमें एक कर्ता और एक क्रिया हो, जिस वाक्य में एक उद्देश्य तथा एक ही विधेय हो, उसे हम सरल वाक्य कहते हैं। तो जिस वाक्य में एक ही भाव को प्रकट किया जाता है, इसमें एक क्रिया और एक कर्ता होता है, या जिस वाक्य में एक उद्देश्य तथा एक विधेय होता है, उसे हम सरल वाक्य कहते हैं। जैसे मोहन विद्यालय जाता है, क्या बोलते हैं बच्चों? मोहन विद्यालय जाता है, तो मोहन आपका एक कर्ता हो गया, जाना एक क्रिया हो गया, तो यहां पर सरल वाक्य है। अगला नंबर देखिए, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। वह दंड देने के योग्य है, वह दंड देने के योग्य है, तो इसका शुद्ध हो जाएगा वह दंड पाने के योग्य है। ठीक है, वह दंड पाने के योग्य है। देखिए ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं। मोहन बड़ा चालाक है, मोहन बहुत चालाक है, बड़ा चालाक कभी नहीं बोला जाता, मोहन बहुत चालाक है।
अगला प्रश्न देखिए, वाक परिवर्तन करना है, आज्ञावाचक, गुरुजनों का सम्मान करना चाहिए, तो आज्ञा देना है ना, तो गुरुजनों का सम्मान करो। मैं तुम्हें पहचानता हूं, संदेह, शायद मैं तुम्हें पहचानता हूं, शायद जोड़ दिया गया मतलब शायद, यानी क्लियर नहीं है, ठीक है। तो ऐसे भी शब्द पूछे जाते हैं। अब इन प्रश्नों को मतलब प्रोवाइड करने का तात्पर्य है कि बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन भी आप पढ़ते चलो, और हो सकता है अभी आप 10 मिनट में जितना पढ़ लिए, जितना सुन लिए, जितना आपसे बनने लगा, आप अपने घर में किताब खोल करके आधे घंटे पढ़ते तब बनता। इसलिए बच्चों ये संकलित करके हम आपको भी एक प्रकार से यहाँ पर पत्रकारिता तो नहीं कह सकते, लेकिन हम भी संकलित करके आपको देते हैं, समझ रहे हैं ना। तो कई सारी चीजों को हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जैसे मान लीजिए एमपी बोर्ड का अपडेट ही दे दिए तो वो पत्रकारिता कहला जाती है कि हम एक नया समाचार आपको दे दिए कि हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी ये बन गए। चलिए, जो बच्चा इसे लास्ट तक देखता है, शिक्षा के क्षेत्र में मध्य प्रदेश के नए शिक्षा मंत्री कौन बने हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। कल निर्धारण हो गया है, आप लोग बताना भाई साहब नए शिक्षा मंत्री, स्कूल शिक्षा मंत्री की बात कर रहा हूं, कौन बने हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।